हमने जो computer section के important mcq start किया थे उसका second lecture है आपने यह समझना है कि एक movie show चल रहा है जिसमें song, romance, action हना हर चीज होगी boring होके नहीं पढ़ना है ठीक है enjoy हो ले लेके पढ़ना है तो चलो हम देखते हैं अपनी movie computer की movie हम देख रहे हैं जिसमें important mcq discuss कर रहे हैं आज का उसका first question है हमारा the pattern of a printed line on most products are called ठीक है जो printed line ठीक है जो product के उपर printed line का pattern होता है उसको हम क्या बोलते है ठीक है कोई भी product लेते हो आप उस पर printed line होती है तो उसको हम क्या बोलते है उसको हम बोलते है barcode ठीक है क्या बोलते है बार कोड, OCR, OCR की फुल फॉर्म है, Optical Character Recognition, ठीक है, जो क्रेक्टर को स्कैन करता है, तो Option C इसका क्रेक्ट है, आगे है MICR की फुल फॉर्म, MICR की फुल फॉर्म, ठीक है, MICR की फुल फॉर्म क्या है, Magnetic Ink Character Recognition, ठीक है, मलब की जो Magnetic Ink Character Recognition, जैसे ATM, debit card होते हैं हमारे, ठीक है, उसके उपर ऐसे जैसे, जो Magnetic Character Reader होता है, उसके लिए यूज करते हैं, ठीक, Option D is Correct, शाबबाज, जो OCR होता है, वो क्या Recognize करता है, ठीक है, क्या Recognize करता है, OCR हमने क्या बुला, क्या होता है, Optical Character Reader, तो वो इसको, शेप को, हाना, शेप को Recognize करेगा, ठीक है, तो Option B is Correct, अभी स्टार्ट हो रही है, थोड़ा इंट्रेस्ट बनाओ, आइस्ता इस्ता बनाओ, मुवी समझ के बढ़ो, जैसे हम एक ही वर मुवी देखते हैं, तो पूरा हमें पता चल जाता है, लास्ट में जब इसको करते हैं, और जो दिमाग में रखो कि अच्छा, वो printer होगे हो जो किस में मेजर करते होंगे, सोचो, सोचो, इसको करते हैं, Page per Minute, ठीक है, PPM, ठीक है, जो printer की speed होती है, उसको हम कैसे मेजर करते हैं, Page per Minute, Option C is Correct, और जो यह CPM है, यह है, character per minute, ठीक है, अब इन में से कौन सा है, जो only input device है, input आपको पता है, जो input देता है, output जो बहार जैसे printer, हम paper डालेंगे, तो बहार निकल गया आएगा, ठीक है, अब keyboard में कुछ type करेंगे, तो वो हमें अंदर phone में दिखेगा, नांदर, तो mouse, keyboard, keyboard, अब next कौन सा होगा, monitor तो क्या होता है, monitor ऐसे TV होता है, movie देख रहे हैं, उस पर बहार दिख रहा है, तो वो output है, printer में हमने page डाला, तो बहार निकल गया गया, जो बहार out हो रहा है, तो output है, ठीक है, plotter जो बड़े-बड़े graph बिगे रहा, poster बिगे रहा, शपाता है, वो भी बहार निकल के आता है, plotter, scanner तो scan होता है, option D is correct, क्या आएगा, mouse, keyboard and scanner, USB, ठीक है, USB क्या होती है, storage device, processor, pod type, यह ना ना, यह होती है, pod type, यह बहार से हम लगाते हैं, इसका full form क्या है, universal serial bus, ठीक है, option C is correct, अभी आ रहे हादे hall में आ रहे हैं, भी देखने लोग आ रहे हैं, ठीक है, तो अब बोल रहे हैं कि OCR किसके लिए used होता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक है तो किसके लिए used होगी, electric bill, telephone bill, insurance, all the above, ठीक है, सभी के लिए OCR ही हम use करते हैं, ठीक है, इसे से recognize करते हैं, correct को, joystick is primarily used, ठीक है, जो joystick होती होती हो हम किसके लिए use करते हैं, वो हम gaming के लिए, ठीक है, आपने use वी की होगी, gaming के लिए, computer gaming, option C is correct, the dash may also call the screen or monitor, जैसे अभी आप भी वी वीडियो देख रहे होंगे, screen पे, तो उस चीज को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, उस चीज को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, display, ठीक है, बोलते हैं, display खराब होगी मेरी, ठीक है, करवाओ, कुछ नहीं दिख रहा, ठीक है, secondary memory, permanent memory, अब बोल रहे हैं, ऐसी कोन सी डिवाइस है, ठीक है, ये कोन सी डिवाइस है, जिसमें speaker और headphone आते हैं, जो आप headphone लगाते हो, जो आप speaker, अब मैं बोलूँगी, तो अब आज बहार चाहेगी, headphone से भी क्या होता है, अब आज बहार आती है, तो कौन से हुआ, जो जिसमें बहार आती है, वो output, option B is correct, output, get out, जो पैलर port होते हैं, port क्या होते हैं, जो बहार से हम कुछ external चीज़े को attach करते हैं, computer के साथ, उसको हम port बोलते हैं, तो ये हम किसमें यूज़ करते हैं, कौन सा, पैलर port, ठीक है, P से पैलर, और P से printer, option B is correct, printer में हम पैलर port को यूज़ करते हैं, option B is correct, जो हम hard copy, ए on a, कैसे बनती है, dot matrix printer, इसे बनती है, plotter से भी बनती है, type writer से भी बनती है, ठीक है, जैसे बहार जो photo state आपने निकाले, वो, सब इसे बनती है, option D, all the above, अब next question है, जैसे हमारी कुछ external device है, printer हो गया, keyword हो गये, modem हो गये, इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम peripheral, क्योंकि इसको हम computer के साथ बाहर से attach करते हैं, ठीक है, बाहर से attach करते हैं, जो हम बाहर से attach करते हैं, उसको हम बोलते हैं, peripheral, option C is correct, higher the resolutions, आफे printer, ठीक है, printer की अच्छी resolution, अच्छी picture चाहिए होगी, तो उस time क्या होना चाहिए, larger the pixel, closer to gather the pixel, ठीक है, let's clear the screen, तो यह होना चाहिए, सारी pixelे, अगर close close होगी, तो आपकी picture जो होगी, वो बहुत अच्छी दिखेगी, ठीक है, option B is correct, जो laser printer होता है, ठीक है, वो printer करता है laser beam से, लेकिन किसके ओपर, magnetic, electric, photosensitive, अब laser बोल रहे हैं, laser beam, हना कोई light है, तो photosensitive है, lights related है, option C is correct, कौन सा rate होता है, जब हम scanning को repeat करते हैं, CRT, CRT होता है, cathode radio, ठीक है, इसके ओपर, जब हम बाहर बार, बार बार scanning करते हैं, उस rate को हम क्या बोलते है, refresh rate, ठीक है, refresh rate, resolutions होता है, जो चीज़ ज़्यादा अच्छी, high quality में दिखे, ठीक है, bandwidth थो एक memory, तो यह आगया option B, trackball किसकी example है, ठीक है, trackball, ऐसे आपने देखियोगी, यह trackball, ठीक है, इसे हिसाब की होती है, तो pointing, ठीक है, जैसे mouse, यह भी क्या है, pointing device, option C is correct, trackball किसकी example है, pointing device की, अब बोल रहे हैं कि mouse की best position, ठीक है, best position कैसे होती है, आप सभी को पता है, जब हम mouse चलाते हैं, तो उसकी tail, user की तरफ होती है, तो उसको हम क्या बोलते है, best position है, option D is correct, mouse को किसने मनाया था, अब कोशन है कि mouse को किसने मनाया था, किसने मनाया था, dog hellas invert, कुत्ते को बगा के mouse को ले आए, ठीक है, dog hellas angel vert ने, option A is correct, इन में से कौन सा hardware नहीं है, ठीक है, processor, printer, mouse, java, java, जावा नहीं है, जावा है, ठीक है, option D is correct, transfer of data, ठीक है, जो CPU से data transfer होता है, कहां पर, peripheral drive, जैसे हमने printer लगाया हो, keyword लगाया हो, तो वो किसके कारण, achieve हम करते हैं, कोई तार लगाई होगी ना, कोई wire लगाई होगी, उससे हम achieve करेंगे, तो यह port, ठीक है, उसको हम port बोलते हैं, input, output, port, option D is correct, ठीक है, option D is correct, आपने देखा होगा computer या phone, उसके पीछे, एक thin plate होती है, जिसमें electronic component होते हैं, हना chip पे जुपे लगी होती हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम circuit board बोलते हैं, या फिर उसको motherboard बोलते हैं, ठीक है, ऐसे भी पूल सकते हैं, motherboard, और जो RAM है, RAM की full form है, random access memory, ठीक है, इसमें हम read and write दोनों कर सकते हैं, जब हमारा phone off हो जाए, तो इसकी जो data होता है, वो delete हो जाता है, ROM होती है, read only memory, ये non-volatile है, इसमें delete नहीं होता, hard disk जो होती है, वो secondary memory और permanent होती है, ठीक है, इसका correct option है हमारा circuit board, mouse के बीच में एक wheel होता है, ठीक है, आपने mouse देखा होगा, ये ऐसे ऐसे wheel होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, scroll, option B is correct, कोई भी जो data या instruction हम memory of computer में बेजते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, input, ठीक है, जैसे अब मैं लिख रही हूँ, 1, 2, 3, तो ये क्या, input है, हाना, अंदर बेज रहे हैं, बहार दुर ना रह है, जो किस की तरह है, upside down, ठीक है, mouse की तरह ही होता है, upside down, ठीक है, वो होता है, trackball, option A is correct, ठीक है, कौन सा होता है, trackball, जो display size है, monitor का, उसको हम किसे, कैसे measure करते हैं, उसको हम diagonally, ऐसे होती है, ठीक है, तो option A is correct, ठीक है, option A है, LED की full form, या आप सभी को बता होगा, light emitting diode, ठीक है, light को emit करने वाला diode, option D is, जो आपको screen के ओपर एक marker show होता है, ठीक है, जैसे ये, one, two, three, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम cursor बोलते हैं, इदर गया, इदर गया, इदर आ रहा है, file खोलो, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, cursor, कौन सा device use करके हम tags और numerical data को computer में लिखते है 1, 2, 3, और A, B, C, D, भी हम लिख सकते हैं, वो है keyboard, option D is correct, जो printer की resolution होती है, उसको हम किसे measure करते हैं, ठीक है, जैसे हमने कोई copy या page print out करवाए हैं, तो उसकी हम सफाई की clarity को check करेंगे, तो वो किसे करेंगे, dot per inch, ठीक है, dot per inch से हम printer की resolution को measure कर सकते हैं, option D is correct, कौन सा ऐसा input device है, जो analog information को digital form में convert करता है, analog को digital form में convert करता है, उसको हम digitizer बोलते हैं, ठीक है, ऐसे ही बोल सकते हैं, digitizer is input device या output, तो ये input device है, option D is correct, यह आप लोगोंने बड़े paper दी होगे, special type of optical scanner होता है, जो type of mark made by pen या pencil, जो pen या pencil से mark बने होते हैं, उसको read करने के लिए, क्या बना है, optical mark reader, ठीक है, option C is correct, इन में से non immersive display किसकी होती है, ठीक है, LCD की, किसकी LCD की, वो printer, जब वो printer, प्रिंट करते हैं, क्रेक्टर को, तो वो strike करते हैं, ठीक है, स्ट्राइक कड़क कड़क, जिसमें sound produce होती है, वो कौन से printer होते हैं, वो होते हैं, impact printer, option C is correct, credit card में जो information को read करता है, वो कौन सा input device है, वो है magnetic stripe reader, ठीक है, magnetic stripe reader, option D, LCD की full form है, lucid crystal display, ठीक है, lucid crystal display, laser printer और inkjet printer, ठीक है, inkjet printer और laser printer, किसकी type, यह कभी देखा है, हमने कड़क कड़क करते होगे, sound produce करते होगे, कभी नहीं करते हैं, ठीक है, तो यह कौन से non impact, ठीक है, option B is correct, aircraft, यह flight में हम कौन सी device को use करते हैं, जो game में use करते हैं, joystick, ठीक है, option B is correct, कौन सा input device है, जिसमें standard feature होते हैं, laptop के, standard feature, stand नहीं रहता है, standard feature होते हैं, बताओ, करो answer, touchpad, option C is correct, कौन सा ऐसा device है, जो electrical energy को light में convert करता है, electrical energy को light में convert करता है, अच्छा, वो होते हैं, non-impassive display, option B is, non-impassive नहीं करते, impassive करते हैं, ठीक है, immassive display, option A is correct, next question है, dash printer or print, print one character at a time, सोचो, सोचो, सोचता हूँ, मैं ये answer आता मुझे, आता है मुझे, सोचना क्या है, अच्छा, वो printer का नाम बताना है, जो one character को print करता है, ये है, dot matrix, option D is correct, जो refresh rate होता है monitor का, उसको हम किस में measure करते हैं, measurement, किस में करेंगे, वो frequency होती है, frequency को हम hearts में measure करते हैं, जो optical character recognition होता है, उसको हम एक को नाम से बलाते हैं, क्या नाम है, क्या नाम है, इसका nickname बताईए, गोलू मोलू सोनू, क्या नाम होगा इसका, इसका नाम है intelligence character recognition, अच्छा, ये intelligent होता है, तभी तो इतनी सीज़ों को scan करता है, तडडडड़, option D is, जो हमारी touch screen होती है, उसमें तीन main component होते हैं, एक तो touch sensor, controller, और तीसरा, बोलो, give me answer, transmitter, receiver, software drive, या फिन अनवद अवब, ये option C होता है, software driver, ये हम letter को कहां पर found करते हैं, कहां found करते हैं, keyword में, option D is correct, which memory does not use capacitor in its memory unit, memory unit में कौन सी आसी memory होती है, जिसमें हम capacitor को use नहीं करते, ये होती है, S, R, A, M, synchronous, random, access, memory, D का गया है, dynamic, ठीक है, option A is correct, जो information RAM में store होती है, उसके लिए क्या जूद पर, उसको हमने refresh, बार बार बार, बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है, किसमें, जो RAM, random access memory, ये क्या होती है, volatile होती है, मतलब की, जैसे मैंने calculator में अभी add किया, 1 plus 2 is equal to 3, लेकिन मेरे battery low है, phone off, तो then after मैं इसको, जब open करूँगी, तो ये गुम होगी होगी, जो current time हम use करते हैं, वो होती है RAM, option C is correct, memory किसे बनती है, memory किसे बनती है, large number of cell, ठीक है, large number of cell को मिला के, हमारी memory बनती है, dash ability of device, jump directly to the request data, जैसे हमने उसकी request की, वैसे उसने jump कर दिया, कौन सी random access memory, option B is correct, virtual memory, virtual memory एक illusion होता है हमारा, ठीक है, illusion आफे extremely large main memory, ठीक है, ऐसे थोड़ी जादा, illusion, option D is correct, optical disc, ठीक है, जो optical disc होती है, उसकी कोई example बताओ, ये होती है DVD, ठीक है, DVD जो अब चलाते हो न, DVD, दीदी तेरा देवर दीवा, DVD की full form है, digital birth style disc, ठीक है, ऐसे वो question पोच सकते हैं, DVD की full form क्या है, digital birth style disc, option C is correct, कौन सी memory है, जो capable है, capable of operating at electronic speed, कौन सी memory है, semi conductor memory, ठीक है, option C is correct, dash is very high speed memory, ठीक है, बहुत सजाओ speed memory होती है, RAM और CPU के बीच में, CPU की full form क्या होती है, या मेरे को comment में, बताओ, इसके बीच में जो memory होती है, उसको हम बोलते है, cache memory, ठीक है, option D is correct, एक byte में कितने bits होते हैं, एक byte में कितने bits होते हैं, आप एक byte को कितने byte में काट के खा सकते हैं, आठ में, ठीक है, आठ टुकड़े करके हम खा सकते हैं, ठीक है, option D is correct, ऐसी कौन सी program है, ऐसी कौन सी memory है, जब computer user, जिसको manufacturer के time में ही डाला होता है, ठीक है, उसको हम बार बार modify नहीं करते हैं, नेक्स कौशन था, कौन सी ऐसी memory है, जिसको हम, जब computer बनाते हैं, उसी time ही उसको manufacture किया जाता है, बार बार उसको हम modify नहीं कर सकते हैं, वो memory है, ROM, ठीक है, ROM की full form है, random, read only memory, ठीक है, read only memory, ठीक, और ये जो PROM की full form है, प्रोग्राम, read only memory, और EP ROM की है, electrical, program, read only memory, ठीक है, इसको option D is correct, कौन सी memory है, जो shortest access time, ठीक है, कम time के लिए, होती है, यह होती है, cache memory, option A is correct, next question है, जो software होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है, software क्यों क्या बोलते हैं, filmware, physical component, यह फिर program, यह कुछ भी नहीं, तो यह option C, इसको हम एक program, ठीक है, program की तरीके से लेते हैं, software को हम कितने type में characterize कर सकते हैं, यह system और application, application जैसे app बेगर आप यूज़ करते हैं, उसको जो एक particular एक ही काम के लिए बनाए होते हैं, ठीक है, तो option D is correct, वो कौन से software होते हैं, जो application software, computer hardware, सभी के साथ मिलके काम करते हैं, उस software को, उस program को हम क्या बोलते हैं, यह होते हैं, system, software, यह से antivirus, ठीक है, antivirus मिला maintenance के लिए जो बनाए होते हैं, software, वो होते हैं, यूटिलिटी, और application वो होते हैं, जो एक particular काम के लिए, यह से app होगे, ठीक है, तो option D is correct, यह आ गया कि वो वाले program, जो day-to-day task, और maintenance, maintenance of computer system को, वो होते हैं, system, utility, option B is correct, application software कोन से हैं, जो perform करते हैं, specific for computer user, specific, यह से words जब चलाना है, chat करनी है, ठीक है, तो वो होगे application software, option C is correct, system software की example, device driver, language translator, system utility, यह सारे ही आते हैं, ठीक है, यह सारे, किसमें आते हैं, system, software में आते हैं, option D is correct, वो कौन सा software है, जो program language को machine language में convert करता है, यह होता है, language translator, ठीक है, एक compiler होता है, ठीक है, एक compiler, इन में से कौन से example है, operating system की, unix, linux, window, all the above, यह सारे ही किसकी example है, operating system की, option D is correct, अब language translator जो होते हैं, वो तीन type के हैं, कौन कौन से, compiler, interpreter, assembler, जो assembler है, वो assembly language, किसको convert करती है, machine language में convert, machine language कौन से, binary code वाली 01, और जो interpreter होते हैं, यह high level language में convert, line by line, ठीक है, और जो compiler होते हैं, वो सारे एक ही बार में convert कर देता है, उसको, तो यह option C, कौन कौन से, compiler, interpreter और, option B, option D, compiler, interpreter और assembly, यह type हैं, किसकी language को translate करने की, option D is correct, Linux is a type of, ठीक है, जो Linux है, यह तो operating system की type है, software की type है, लेकिन कौन से, open source, इसका जो source होता है, वो openly होता है, ठीक है, option C is correct, application software की example, database मैंने, spreadsheet, image, editor, यह सारे आते हैं, ठीक है, option D is correct, कौन से software है, जो permanently store होता है, memory में, very important, ठीक है, जो memory में permanently ही store होता है, तो वो कौन सा होता है, Fimware, ठीक है, Fimware, very very important, Fimware जो होता है, वो memory में permanently ही store होता है, option D is correct, अब next question है, हमारा, close source software, को हम एक और बोलते हैं, क्या नाम है, इसका, यह है, proprietary software, अपनी property, option B is correct, image को edit करने वाले, की example बताओ, image editor, जो add over, add over आए, जहां पर तो उसको ऐसे आंखी बंद करके, टीक लगा देना, हैं, क्योंकि यह तो होती है, और coral draw यह भी ही, सारे all the above आएगा, इसका answer, ठीक है?